हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड का जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप आने वाली है, तो उसको लेकर जो बड़े दिग्गज है क्रिकेट के, आपने नाम सुना होगा the sir Curtly Ambrose. तो उनका बहुत बड़ा बयान आया है इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के खिलाफ कौन इंडिया का X FACTOR हो सकता है, कौन इंडिया को जिताने में सबसे बड़ा रोल निभाएगा गेंदबाजी की तरफ से। तो भाई जिसने the sir Curtly Ambrose का नाम नहीं सुना तो वो अभी नए आए हैं क्रिकेट में। तो आपको मैं बता दूं, वेस्ट इंडीज़ की तरफ से बहुत ही शानदार गेंदबाज थे, ऑल ओवर वर्ल्ड में लेजेंड माना जाता है उनको गेंदबाजी में। छः फुट आठ इंच की हाइट थी इनकी, और जो उनकी यॉर्कर स्विंग और दोनों तरफ बॉलों को स्विंग होती थी, बहुत ही ज़बरदस्त गेंदबाज थे ये। तो इनका मैंने आपको इंट्रोडक्शन करा दिया है और इनका यूट्यूब चैनल भी है जहाँ पे जाके आप इनका देख सकते हो शो। तो अपने शो में इन्होंने बहुत बड़ी बात की और विक्रांत गुप्ता सर और the sir Curtly Ambrose के बीच में, और जो इनकी एक और होस्ट थी करिश्मा, तो उनके बीच में काफ़ी मुद्दों पर बात हुई। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं कि जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप है उसके ऊपर काफ़ी, जिसे बोलते हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट बात रखी the sir Curtly Ambrose. आप सब जानते हैं जो एक टैलेंटेड बॉलर होता है और जो बहुत कुछ अचीव कर चुका होता है लाइफ में, तो उसको बहुत पहचान होती है कि कौन सा बॉलर काफ़ी अच्छा चल रहा है और कौन सा बुरा चल रहा है। तो उन्होंने बताया कि इंडिया की तरफ से जो इंडिया को जिताने वाला गेंदबाज होता है वो कौन हो सकता है। तो उन्होंने बताया कि जसप्रीत Bumrah. क्यों क्यों खास बनाता है, क्या चीज़ खास बनाती है। जब ये लास्ट टाइम 2018 में इंग्लैंड में गए थे तो वो फर्स्ट टाइम गए थे और इनका शायद डेब्यू ही इंग्लैंड में हुआ था। तो आप समझ सकते हो कि अपने डेब्यू में इतना तहलका मचा सकते हैं। तो अब जब दूसरी बार इंग्लैंड जाएंगे तो जो Bumrah का जो कॉन्फिडेंस होगा और जो उनकी तानाशाही है वो आपको देखने को मिल सकती है इंग्लैंड के ग्राउंड में। ये सिर्फ न्यूजीलैंड को नहीं, इंग्लैंड को उनके घर पर ही बहुत ज़्यादा, जिसे बोलते हैं काफ़ी घबराहट का फील दे सकते हैं। कैसे? क्योंकि आप सब जानते हो इनकी गेंदबाजी, जो इनकी यॉर्कर्स जो डालते हैं ये, वो हर कला, वो कला हर किसी के पास नहीं होती जो Bumrah के पास है। ये सब चीज़ आप जानते हो कि ये किसी भी वक्त इनकी बाउंसर आ सकती है और जो इनका एंगल अंदर की तरफ आता है और जो बॉल इनकी बाहर की तरफ जाती है तो उससे हर बैट्समैन को कंफ्यूजन हो सकती है। तो ये इन्होंने कहा कि इंडिया की बॉलिंग को लीड करते हुए मिलेंगे कौन, जसप्रीत Bumrah, और काफ़ी अच्छे गेंदबाज है। हालांकि जो शमी हैं और सिराज हैं, ईशांत शर्मा है, काफ़ी अच्छे गेंदबाज हैं, परंतु इन्होंने जो बताया कि Bumrah का जो कॉन्फिडेंस आएगा इंग्लैंड में जब वो फाइनल खेलेंगे, अगर इंडिया को जीतना है तो उनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो प्लेयर है वो Bumrah है। और बैटिंग में आपको मैं बता दूं तो ये viratkohli के बहुत बड़े फैन है। इन्होंने कहा कि अगर viratkohli को 30-40 रन का स्टार्ट मिल गया तो उनको फिलहाल कोई आउट नहीं कर सकता। अगर वो 30-40 की स्टार्ट ले गए तो वो 30-40 के स्कोर पे आउट होने वाले बल्लेबाज नहीं है। वो अपनी इनिंग को पेस देना जानते हैं कि अगर viratkohli 30-40 रन बना गए या फिर पहले विकेट की पार्टनरशिप 50 प्लस की लग गई तो न्यूजीलैंड के लिए बहुत मुश्किल होने वाली है, इंग्लैंड के लिए भी बहुत मुश्किल होने वाली है। क्योंकि आप सब जा, जानते हो कि इंडिया के बैट्समैन इतना खास परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, बॉलर्स तो हर बार ही अच्छा करते हुए आ रहे हैं। तो इस बार इन्होंने बताया कि बैट्समैनों को अपना रोल समझना पड़ेगा। अगर इंडिया के बैट्समैन अच्छा कर गए तो इंडिया की टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप अपने नाम कर लेगी। और बॉलिंग में Bumrah, बैटिंग में इन्होंने बताया कौन, viratkohli इंडिया का की फैक्टर है। और आने वाले टाइम पे इनसे एक और सवाल पूछा गया कि क्या आने वाले समय में जो Bumrah है क्या इनका रिकॉर्ड तोड़ पाएंगे, क्या 300-400 विकेट ले पाएंगे जसप्रीत Bumrah? तो इन्होंने कहा बिल्कुल ले पाएंगे, बस वो अपनी फिटनेस पर ध्यान दे और अपने आप को अपने एज के हिसाब से ढालना पड़ेगा और जैसे गेम होती है उसके हिसाब से अपनी फिटनेस रखनी पड़ेगी। तो इन्होंने कहा कि जसप्रीत बुमराह बहुत ही गजब के गेंदबाज है और ये भी काफ़ी बड़े फैन है viratkohli एंड जसप्रीत बुमराह के। तो आई होप जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन शेयर की आपको जरूर अच्छी लगी होगी, क्योंकि आप सब जानते हो अगर आपको फुल video देखनी है तो आप इनके चैनल पर जाकर देख सकते हो, the Curtly and Karishma show आप जाकर सर्च करोगे आपको ये चैनल मिल जाएगा। तो आई होप आप सबको मेरी video पसंद आएगी। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, और क्रिकेट पसंद तो भी सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। comment करके बताएं कि आपको मेरी video कैसी लगी और मेरे जुबान से आपको इनकी जो कहानी कैसी लगी ये जरूर बताना। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और क्रिकेट रिलेटेड कंटेंट के साथ।